एक तुम्ही आधार सद गुरु एक तुम्ही आधार एक तुम्ही आधार सद गुरु एक तुम्ही आधार एक तुम्ही आधार सद गुरु एक तुम्ही आधार जब तक मिलो ना तुम जीवन में जब तक मिलो ना तुम जीवन में शांती कहां मिल सकती मन में इन दोर से सो किलो मिटर आगे खंडवा है वहाँ एक अपनी साधी का बहन ने बच्चे को जनम दिया बच्चा बहुत कमजोर और अब मरे अब मरे ऐसी हालत थे इलाज चलता रहा छह महीने का बच्चा हुआ खंडवा से इंदोर लाई बच्चे को इंदोर की बड़ी ओस्पिटल चोईतराम बड़ी प्रसिद्ध मां के डॉक्टरों ने का इतने अजार खर्चा होगा पर बच्चा बच जाएगा गरेंटी नहीं दे सकते तब पती पत्नी दोनों बच्चे को लेकर इंदोर में जो अपना आश्रम में वहां गए और वहां जहां बापु जी ने शक्ति पात किया उस पीपल के पेड़ के नीचे कुछ बिछा कर बच्चे को लिटा दिया और वो प्राथना करने लिए हम आए है शरण तुमारी अब उद्धार करो दुखहारी सुन लो मेरी पुकार सद गुरू एक तुमी आधार बापु जी की तस्वीर की उपर से एक फूल उस बच्चे के उपर गिरा पत्नी की आँखों में हर्श के आँसू आ गए लगता है मेरी पुकार स्विकार हो गई निश्चल रदे की पुकार कभी निश्पल नहीं होती पीपल के पत्ते पर थोड़ा जल लिया वहीं से और बच्चे के मुमें डाला और प्रात्ना की फिर से ए प्रभु तुम ही वी विधरूपों से हमें बचाते दुख कूपों से हमें बचाते दुख कूपों से ऐसे परमवदार सद गुरू एक तुम्ही आधार पिर वो बच्चा एकदम ठीक हो गया और वो अपने बच्चे को लेकर घर को चले गए पुकार में बचार तुम्हाएं